हेलो दोस्तों, बहुत ही यहाँ पे एक अच्छी नोटिफिकेशन जारी की गई है बिहार सरकार द्वारा। जो LRC Bihar वैकेंसी थी उसमें जो जारी की गई है नोटिफिकेशन। अब यहाँ पे जो वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसमें कहा जा रहा है कि आप इसको करेक्शन यदि करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और इसका डेट भी दे दिया गया है कि कब से कब तक ये फॉर्म ओपन होगा और आप करेक्शन कर सकते हैं। तो आपके लिए एक मौका है, यदि आपने गलती किया है फॉर्म भरते समय, या आपने कलर का भरा है या अमीन का भरा है, कानूनों का भरा है और असिस्टेंट सेटलमेंट का ऑफिसर का फॉर्म भरा है, तो किसी का भी आपने भरा है, आपको लगता है कि गलत है, हमने जो फॉर्म भरा है उसमें कुछ गलती है, तो उसको आप सुधार सकते हैं। इसके बाद यहाँ पोस्ट आप देख ही सकते हैं कि दस हज़ार से भी ज़्यादा पोस्ट था, दस हज़ार एक सौ एक पोस्ट था इसमें। अब यहाँ पे करेक्शन विंडो के लिए आप देख सकते हैं कि 26 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा और 4 दिसंबर तक आप करेक्शन कर सकते हैं। और ये वेबसाइट का यहाँ पे लिंक दिया गया है, लेकिन आप इस वेबसाइट को टाइप करके गूगल में भी वहाँ से अपना करेक्शन कर सकते हैं। और दोस्तों एक और फॉर्म आई थी ITBP मोटर मैकेनिक ही, और इसकी 27 नवंबर लास्ट डेट है। तो 27 नवंबर लास्ट डेट है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी यदि आप वीडियो देख रहे हैं तो आप जल्दी से जल्दी जाके अप्लाई कर दीजिए। आज 26 नवंबर है। यहाँ पे मोटर आप देख सकते हैं, हेड कांस्टेबल मोटर मैकेनिक्स की यहाँ पे 58 वैकेंसी थी, कांस्टेबल मोटर मैकेनिक की यहाँ पे 128 वैकेंसी थी। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे टेन प्लस टू मांगा जा रहा है, या डिप्लोमा आप किए हुए हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और डिप्लोमा भी आपको ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में होना चाहिए, ठीक है ना। और यहाँ पे हेड कांस्टेबल के लिए ये है। और इसके बाद आपको जो कांस्टेबल है उसमें टेंथ ही पास मांगा जा रहा है, टेंथ पास हैं आप तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई किए हुए तो अप्लाई इसमें कर सकते हैं। और इसमें यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छी बात है। अप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे कुछ नहीं लग रहा है, यानी कि अप्लाई करने के लिए आपको कोई पेमेंट फ़ी नहीं लगेगा। यहाँ पे एज देखिए अठारह साल मिनिमम है, मैक्सिमम पच्चीस साल इसमें एज दिया गया अप्लाई करने के लिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे हम लोग। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे फिजिकल होगा आपका और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, एक रिटन एग्जाम लिया जाएगा, इसके बाद आपकी स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, मेडिकल होगा, फाइनल रिजल्ट यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। आपको लास्ट डेट यहाँ पे 27 नवंबर दिया गया, 27 नवंबर तक आपको अप्लाई कर देना है। अब इंडियन नेवी में भी दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है और इंडियन नेवी में जो वैकेंसी निकाली गई है अग्नि अग्निपथ जो वीर के लिए वैकेंसी है वो यहाँ पे है, रिक्रूटमेंट इंडियन नेवी, और ये आपको 2022-23 की वैकेंसी है। और इंडियन अग्निवीर एसएसआर और एमआर, ठीक है, 1500 पोस्ट है यहाँ पे। और स्टार्ट जो अप्लाई करना है 8 दिसंबर से अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगा। ऑनलाइन आपको मोड में अप्लाई करना है। और इसमें जो वैकेंसी दी गई है अग्निवीर एसएसआर के लिए पंद्रह सौ है, अग्निवीर एमआर यानी कि चीफ और हाइजीनिस्ट के लिए आपको यहाँ पे सौ वैकेंसी दी गई है। क्वालिफिकेशन जो होगी आपकी अप्लाई करने के लिए, यहाँ पे अग्निवीर एसएसआर के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, फिजिक्स, मैथ और अदर सब्जेक्ट में जैसे केमिस्ट्री हो गया, बायो हो गया या कंप्यूटर साइंस आपने लिया है तो अप्लाई इसमें करेंगे। ये सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए, मैथ और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ठीक है। और इसके बाद अग्निवीर यहाँ पे एमआर के लिए इसके बाद टेंथ पास होना चाहिए इसमें आपको। मिनिमम एज इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास यहाँ पे सत्रह वर्ष, साढ़े सत्रह वर्ष और मैक्सिमम यहाँ पे तेईस वर्ष अप्लाई करने के लिए एज होना चाहिए। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको फ़ी लगेगा। जो जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, साढ़े पाँच सौ रुपया लगेगा। एस सी एस टी के लिए यहाँ पे साढ़े पाँच सौ रुपया यहाँ पे आपको देना है, ठीक है। पेमेंट ऑनलाइन मोड से होगा। Process selection process written exam होगा, पीटी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल टेस्ट आपकी कराई जाएगी, जिसमें से जैसे पीटी होगा उसमें आपको हाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेल के लिए हाइट आपको देखिए एक सौ संतावन सेंटी सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए। वेट एज ए पर आपके हाइट के हिसाब से वेट होना चाहिए। रेस आपको करना है एक दशमलव छः किलोमीटर साढ़े छः मिनट में और फीमेल के लिए एक दशमलव छः किलोमीटर आठ मिनट में दौड़ना है। और इसके बाद स्क्वैश आप ये फेंकना है आपको, उठक बैठक यहाँ पर उठक बैठक यहाँ पे आपको देखिए बीस करना है मेल के लिए, फीमेल के लिए पंद्रह करना है। पुशअप आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह करना है और बेंट निक यानी कि चलना है वो यहाँ पे फीमेल के लिए केवल दिया गया है। ऑनलाइन अप्लाई आपको आठ दिसंबर से स्टार्ट होगा, सत्रह दिसंबर तक अप्लाई इसमें कर सकते हैं।